चारा घोटाला मामले के डोरंडा कोषागार केस में राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav को आज सजा सुनाई जाएगी। आपको बता दूं कि आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav और अन्य अड़तीस जो अभियुक्त हैं उन उन पर सजा सुनाई जाएगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आपको बता दूं बारह बजे ये सजा सुनाई जाएगी। तस्वीरें दस सर्कुलर आवास से मैं आपको साझा कर रहा हूं किस तरीके के हालात हैं, क्योंकि आज बहुत बड़ा दिन है राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav, राजद परिवार और तमाम राष्ट्रीय जनता दल के उन कार्यकर्ता और नेताओं के लिए, क्योंकि आज उनके नेता को चारा घोटाला मामले के डोरंडा कोषागार में अवैध निकासी के लिए सजा सुनाई जाएगी। आपको बता दूं कि ये मामला एक सौ उनचालीस करोड़ का है और lalu prasad yadav समेत अड़तीस दोषियों को आज कोर्ट सजा सुनाई। कोर्ट इन सभी को पहले ही दोषी करार चुका है और आज सजा सुनाया जाएगा। रांची स्थित सीबीआई कोर्ट के स्पेशल जज एसके शशि की अदालत दोपहर बारह बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी दोषियों को बारी-बारी सजा सुनाई जाएगी। इस दौरान सभी दोषी जेल से ही कोर्ट में पेश होंगे। डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी के मामले में दोषी करार दिए जाने के बाद राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav को जेल भेज दिया गया है। हालांकि बाद में उनकी सेहत को देखते हुए जेल प्रशासन ने उन्हें रिम्स में इलाज के लिए भर्ती कराया। लालू फिलहाल रिम्स के पेइंग वार्ड में हैं और रिम्स में रहते हुए ही आज वो अपनी सजा सुनेंगे। सीबीआई की विशेष अदालत के फैसले को लेकर lalu yadav और उनके परिवार के साथ-साथ आरजेडी के नेताओं और कार्यकर्ता लालू के चाहने वालों की नज़र टिकी हुई है, क्योंकि आज बड़ा खबर है, बड़ा फैसला आने वाला है राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav के लिए। आपको बता दूं कि इस केस में दोषी करार दिए गए rjd supremo lalu prasad yadav और के एस प्रसाद रिम्स से ही सजा सुनेंगे। सीबीआई की विशेष अदालत से सजा सुनाने को लेकर बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार प्रशासन की तरफ से ऑनलाइन व्यवस्था की गई है। होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार के जेलर यासीन खान मुताबिक आज दिन के बारह बजे से पहले रिम्स के पेइंग वार्ड में lalu prasad yadav के कमरा संख्या ए इलेवन में लैपटॉप की व्यवस्था की जाएगी। जेल प्रशासन की ओर से इसके लिए रिम्स के पेइंग वार्ड में ऑपरेटर भेजा जाएगा, जो सजा सुनाते समय मिले लिंक से लैपटॉप के जरिए बीमार lalu prasad yadav और के एस प्रसाद को संबंधित अदालत में ऑनलाइन हाजिर कराएंगे। इसके बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दोनों आरोपियों को सजा सुनाई जाएगी। सजा सुनाए जाने को लेकर lalu yadav के अंदर रविवार से ही बेचैनी देखने को मिल रही थी। सूत्रों की माने तो lalu yadav रात भर ठीक तरीके से सो नहीं पाए। उनका ब्लड प्रेशर भी बढ़ा हुआ है, हालांकि शुगर लेवल भी अभी कंट्रोल में है। lalu yadav का बीपी बढ़ने के बाद डॉक्टर अब उनके हार्ट की जांच की तैयारी कर रहे हैं। आपको बता दूं कि आज बड़ा फैसला आने वाला है राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav और उन तमाम अड़तीस जो अवैध निकासी में जो आरोपी हैं उन पे सजा होगी। बड़ा फैसला है। तमाम जो राजद परिवार है वो आज इस फैसले का इंतजार कर रहा है। हालांकि तेज प्रताप यादव ने ये कहा है कि हम सड़कों पे उतरेंगे, न्याय यात्रा भी निकालेंगे lalu prasad yadav के लिए, लेकिन आज कोर्ट सीबीआई की विशेष अदालत में राजद सुप्रीमो पे बड़ा फैसला आने वाला है और देखने वाली बात है कि क्या राजद सुप्रीमो को तीन साल से ज़्यादा की सज़ा होती है या फिर तीन साल से कम की सज़ा होती है। अगर तीन साल से कम की सज़ा होती है, इस केस में राजद सुप्रीमो को जमानत भी मिल सकता है। हालांकि फैसले के बाद ही ये पता चलेगा कि राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav को डोरंडा कोषागार में अवैध निकासी में एक सौ उनचालीस करोड़ की जो अवैध निकासी है उसमें कितनी सालों की सजा हो रही है। इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।